हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास सेवन का चैप्टर फोर्टीन Khaan Paan Ki Badalti Tasveer का पार्ट टू। इसमें आप लघु उत्तरीय और दीर्घ Question Answer देखेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Like, Subscribe, शेयर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, प्रस्तुत पाठ में क्या दिखाया गया है? इस लेसन में हमें किसके बारे में बताया गया है? ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जो चैप्टर आप पढ़े इसमें क्या बताया जा रहा है। तो उत्तर है, प्रस्तुत पाठ में हमें आधुनिक युग और पश्चिमी सभ्यता के प्रभाव के कारण खान पान में आने वाले बदलाव के बारे में दिखाया जा रहा है या बतलाया गया है। दोनों ही सही के आंसर। क्वेश्चन नंबर टू है, फास्ट फूड कैसे होते हैं? तो बच्चों इसका आंसर तो आपको मेरे से ज़्यादा पता है। फास्ट फूड स्वादिष्ट होते हैं, इसे बनाने में समय की भी बचत होती है। लेकिन एक बात याद रखिए बच्चों, इसे खाने से हमारे स्वास्थ्य पे बहुत नुकसान पहुंचता है, तो ये हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं और कई बार तो ये हमें कई तरह की बीमारियों को भी जन्म दे देते हैं। इसलिए मम्मी आपको फास्ट फूड खाने से रोकती भी हैं, लेकिन आप मानते भी नहीं हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, Khaan Paan Ki Badalti Tasveer से कौन सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है और इसके बदलाव से क्या बदलाव आया है? तो उत्तर है, Khaan Paan Ki Badalti Tasveer से नई पीढ़ी सबसे ज़्यादा प्रभावित हुई है। जो खाने में बदलाव आए हैं, इसे बूढ़े लोग तो इतने ज़्यादा प्रभावित नहीं हुए ना तुम्हारे मम्मी पापा, आप लोग ज़्यादा प्रभावित हुए हो। तो इसलिए इसके कहेंगे इससे नई पीढ़ी ज़्यादा प्रभावित हुई है। इससे शहरी व्यंजनों की अपेक्षा इन स्थानीय व्यंजनों की संख्या में कमी आने लगी है और आप पश्चिमी सभ्यता के व्यंजनों को बढ़ावा मिल रहा है क्योंकि आप उन्हें पसंद कर रहे हैं और स्थानीय व्यंजनों की संख्या अपने आप ही कम होती चली जा रही है। क्वेश्चन नंबर फोर है, आज खाने में पहले जैसा स्वाद क्यों नहीं मिल पाता? तो रीजन मालूम ही है, मिश्रित संस्कृति के आने के कारण आज हमें खाने में पहले जैसा स्वाद नहीं मिल पाता। क्वेश्चन नंबर फोर है, स्थानीय व्यंजनों के प्रसार को श्रेय कैसे मिला? यानी स्थानीय व्यंजनों जो हमारे जो फेमस व्यंजन थे, जैसे आगरा का दाल मोठ, पेड़े जो भी हैं आपके उत्तर प्रदेश के दा, दाल चावल, तो इसको क्या बंगाल का रसगुल्ला, तो इसको श्रेय कैसे मिला? मतलब इसका कैसे ज़्यादा इसको जाना जाने लगा, फेमस होने लगा? तो आज़ादी के बाद जब उद्योग धंधे, नौकरियाँ और लोगों के तबादले हुए, स्थानांतरण हुआ एक जगह से दूसरी जगह, तो यहाँ पे मिश्रित व्यंजनों की संस्कृति उस जगह बढ़ने लगी। इस तरह खान पान की चीज़ों में एक प्रदेश के जो व्यंजन थे वो दूसरी जगह पहुँच गए।
इससे हमारे जो स्थानीय व्यंजन जो एक जगह फ़ेमस थे, जैसे पंजाब की मक्की की रोटी और सरसों का साग पंजाब में फ़ेमस था, वो अब पूरे दक्षिण भारत, उत्तर भारत हर जगह पहुँच गया, क्योंकि लोग नौकरी करने दूसरी जगह जाने लगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, शहरी जीवन में भागम भाग और महँगाई, थोड़ी स्पेलिंग रॉन्ग हो गई है, के कारण हमारे खान पान में क्या बदलाव आया है? या इसे ऐसे भी पूछ सकते हैं खान पान में मिश्रित संस्कृति कैसे विकसित हुई? तो उत्तर है, शहरी जीवन में जो भागम भाग के कारण पता क्या हुआ, विदेशी व्यंजनों को अपनाया जाने लगा, क्योंकि इस व्यंजनों को पकाने में एक तो सुविधा भी बहुत है और ये कम पैसों में और कम समय में बन जाते हैं। स्थानीय व्यंजन की जो क्वालिटी थी और स्थानीय व्यंजनों की जो डिमांड थी वो कम हो गई। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किसी स्थान का खान पान भिन्न क्यों होता है? क्या रीज़न है कि किसी स्थान का खान पान भिन्न होता है? तो रीज़न ये है कि मौसम के अनुसार मिलने वाले खाद्य पदार्थ वहाँ मिल जाते हैं। दूसरा, वहाँ के लोगों की रुचि भी वहाँ के मौसम के अनुसार होती है। तीसरा, वहाँ पे जो चीज़ वो बनाना चाहते हैं वो वस्तुएँ स्थानीय आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। अब दीर्घ क्वेश्चन आंसर देखते हैं, खान पान में बदलाव से क्या फ़ायदे हैं? फ़ायदे भी तो होते हैं, तभी तो आप लोग खा रहे हैं। तो उत्तर है, एक प्रदेश की संस्कृति दूसरे प्रदेश की संस्कृति से मिल जाती है, क्योंकि एक प्रदेश का खाना दूसरे प्रदेश के लोग भी खाने लग जाते हैं दोस्ती के कारण, किसी भी कारण। दूसरा, इससे क्या होता है, राष्ट्रीय एकता बढ़ती है, राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा मिलता है। तीसरा, गृहिणियों व कामकाजी महिलाओं को जल्दी तैयार होने वाले कुछ व्यंजनों की विधियाँ मिल जाती हैं। मिश्रित संस्कृति आने से एक बच्चों और बड़ों को मन चाहा भोजन मिलता है। आज चटपटा खाना है, अब पहले ज़माने के चटपटे खाने में तो पकोड़े के अलावा और कोई ऑप्शन ही नहीं होता था। आज जाइए, मुझे भी इतने व्यंजनों के नाम याद नहीं होंगे, उससे ज़्यादा आपको याद होंगे। चटपटा खाना आप खुद ही कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा अपना अपना पसंद का चटपटा खाना। फाइव नंबर है, देश विदेश के व्यंजनों के बारे में हमें मालूम भी हो जाता है कि विदेशों में क्या क्या खाया जा रहा है। सिक्स है, स्वाद, स्वास्थ्य और सरसत सरसता के आधार पर भोजन का चयन भी हम कर सकते हैं। आज हमें ये खाना है, इस स्वाद का खाना है, तो इसमें ऑप्शन बहुत होते हैं और जो स्थानीय व्यंजनों में थोड़ा कम मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, स्थानीय पा खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का क्या मतलब है? क्या मतलब है, क्या होती है खान मिश्रित संस्कृति? अपने घर में उदाहरण देकर इसकी व्याख्या कीजिए। तो उत्तर है, खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का मतलब स्थानीय व्यंजनों के खाने पीने में रुचि रखना है। मतलब वहाँ के लोग कौन सा खाना खाना पसंद करते हैं, उसकी गुणवत्ता, स्वाद को बनाए रखने के अलावा अपने पसंद को पहले आगे रख देते हैं। किसी एक दूसरे प्रांत के खाने की चीज़ों को भी अपने भोज्य पदार्थों में शामिल कर लेते हैं, क्योंकि उनका मकसद होता है कि हम अच्छा खाएँ। अब वो भले स्थानीय है या नहीं है, उन्हें कोई मतलब नहीं होता। जैसे दक्षिण भारत में जो इडली, सांभर, डोसा खाया जाता था, उत्तर भारत में बड़े चाव से अब लोग खाने लग गए हैं, क्योंकि उन्हें अच्छा लगता है। और उत्तर भारत के जो ढाबे में व्यंजन मिलते थे, दाल, चावल, रोटी, वो अब पश्चिम ढाबों में भी मिलने लग गए हैं। और इसके अलावा पश्चिमी सभ्यता के व्यंजन, नूडल्स का भी चलन बढ़ने लगा है। तो हमारे घर में, मैं अपने घर की बात बता रही हूँ, हमारे घर में, मैं उत्तर भारत की हूँ और दक्षिण भारत, दोनों प्रकार के व्यंजन अब मेरे घर बनते हैं। मसलन में जो हमारे घर में दाल रोटी चलती थी, बस हम यही खाते थे। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, बच्चे कभी सांभर, कभी इडली, कभी चावल, राजमा, आलू पूरी, बर्गर आदि पसंद करने लगे हैं। यहाँ तक कि हम इसे बाज़ार से नहीं लाते, हमने तो यूट्यूब पे देख देख के इसे घर में बनाना भी सीख लिया है। तो लेखक के अनुसार जो ये हम खा रहे हैं ना मिक्स खाना, उत्तर भारत के साथ साथ उत्तर भारतीय होते हुए जो दक्षिण भारत का खाना, तो यही मिश्रित संस्कृति है। क्वेश्चन नंबर आगे अगला है आपका थ्री, खान पान में बदलाव से क्या नुकसान हो रहा है। इसको ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, लेखक खान पान के इस बदलाव से चिंतित क्यों है। एक और तरीका इसे पूछने का, नई संस्कृति का नकारात्मक पहलू क्या है। तीनों क्वेश्चनों का एक ही आंसर है। आंसर है आपका, लेखक का कहना है कि भारत के व्यंजनों का स्वरूप बदलता जा रहा है। खान पान में बदलाव से होने वाले फायदों के बावजूद लेखक को खान पान की मिश्रित संस्कृति को अपनाने से नुकसान भी दिखाई दे रहे हैं, जो कौन से हैं, निम्नलिखित हैं। मिश्रित संस्कृति से व्यंजन का अलग और वास्तविक मज़ा तो हमें पता ही नहीं चलता कि रियल में ये व्यंजन का स्वाद कैसा था। दूसरा, क्योंकि सब तुक्के से बनाने लगे हैं, यूट्यूब से बनाने लग गए हैं, तो प्रॉपर क्या है, कैसे बनता है, ये हमें पता ही नहीं है। हम तो यूट्यूब में जो सबसे इजी लगता है, जो हमसे बन पाएगा, जो सामान हमारे यहाँ मिलता है उसी से बना डालती हैं। अब वो शेप वैसी आ जाएगी लेकिन टेस्ट वैसा नहीं मिल पाता। दूसरा, स्थानीय व्यंजन हमसे दूर हो रहे हैं, जो हम स्पेशल खाते थे वो हमसे दूर हो रहे हैं। तीसरा है, नई पीढ़ी को स्थानीय व्यंजनों का ज्ञान नहीं है और पुरानी पीढ़ी जो है वो भी इसको बनाने के तरीके भूलती जा रही है। अगला है आपका, इसके प्रयोग से स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। और सिक्स नंबर है, खाद्य पदार्थों में जो शुद्धता है, प्योर है, वो कमी होती जा रही है, ये इसके नुकसान है। क्वेश्चन नंबर फोर है, खान फोर, खान पान संस्कृति का राष्ट्रीय एकता में क्या योगदान है। कैसे कह सकते हैं कि खान पान संस्कृति ने राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा दिया है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जामिनर। तो उत्तर है, खान पान संस्कृति का राष्ट्रीय एकता में महत्वपूर्ण योगदान है, या खान पान संस्कृति ने राष्ट्रीय एकता को बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है।
क्योंकि इससे खाने पीने के व्यंजनों का प्रभाव एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में बढ़ा। उदाहरण के तौर पे उत्तर भारत के व्यंजन दक्षिण और दक्षिण भारत के उत्तर भारत में काफ़ी प्रचलित हुए। इससे क्या हुआ, लोगों में मेल जोल भी बढ़ गया, क्योंकि वो वहाँ आए और इससे राष्ट्रीय एकता तो बढ़ी जाती है, क्योंकि किसी का दिल जीतना हो तो खाने की प्लेट से ही जीता जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, स्थानीय व्यंजनों का पुनरुत्थान, यानी जो स्थानीय व्यंजन खत्म होते जा रहे हैं उसको दोबारा वही महत्व देने क्यों जरूरी हो गया है? तो उत्तर है, स्थानीय व्यंजन किसी ना किसी स्थान से जुड़े होते हैं। तो एक तरह से ये खाली व्यंजन नहीं होते, ये हमारी संस्कृति होती है, हमारी धरोहर है, हमारी पहचान है। इनसे हमारी पसंद, रुचि, पहचान होती है। इसलिए भारतीय व्यंजनों का पुनरुत्थान अवश्य है, क्योंकि पश्चिमी प्रभाव से ये न्यूडल्स, मोमो आने से जो हम ये मक्की की रोटी, सरसों का साग या पिन्नियाँ या पेड़े, तो ये अपना अस्तित्व खोते जा रहे हैं, क्योंकि इनको बनाने में पैसे भी बहुत लगते हैं और टाइम भी और तरीका भी इसका अलग होता है। तो इसलिए इसको पुनः प्रचलित करना भी हमारे लिए ज़रूरी है, ताकि हमारी संस्कृति और धरोहर पहचान भारत की बनी रहे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, खान पान के मामले में स्वाधीनता। समझ जाओ, स्वाधीनता का अर्थ तो आपको पता ही है। से क्या अर्थ है? स्वाधीनता का अर्थ है किसी विशेष खा स्थान के खाने पीने का विशेष व्यंजन, ठीक है, इसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक हो। मसलन जैसे मुंबई की पाव भाजी बड़ी फेमस है, दिल्ली के कुलचे छोले, मथुरा के पेड़े, आगरा का पेठा, नमकीन, ये पहले स्थानीय व्यंजनों का प्रचलन था। अब हर प्रदेश में किसी ना किसी विशेष स्थान में का कोई ना कोई व्यंजन अवश्य प्रसिद्ध होता है। भले ही ये चीज़ें आज देश के किसी भी कोने में मिल जाएं बच्चों, पेड़े आपको हर जगह मिल जाएं, लेकिन ये शहर कई वर्षों से इन चीज़ों के लिए प्रसिद्ध हैं। लेकिन आज इस खान पान की मिश्रित संस्कृति से लोगों को खाने पीने के व्यंजनों में इतने विकल्प मिल गए हैं कि वे स्थानीय व्यंजन तो लुप्त ही हो गए, छुप ही गए। आज की पीढ़ी तो कई व्यंजनों से भली भांति परिचित भी नहीं है कि कौन से व्यंजन हमारे ज़माने में खाए जाते थे। आप कह दो करौंदा की सब्जी, आंवले की सब्जी, वह अरे ये भी कोई सब्जी होती है, बच्चे ऐसे कहने लग गए हैं, परिचित ही नहीं है। चिब्बड़, ऐसी सब्जी तो बच्चे पहले ही मना कर देंगे, चिब्बड़ क्या होता है, कांदू, ये सब बच्चे भूलते जा रहे हैं, तो परिचित भी नहीं है। और दूसरी तरफ महंगाई के कारण भी लोग इन व्यंजनों को उस प्रॉपर तरीके से नहीं बनाते जिससे बनने चाहिए, जिससे इनकी गुणवत्ता में भी कमी होने लगी है। तो अब बच्चे अपनी मर्ज़ी से इसको खाने लगे हैं, स्थानीय व्यंजनों को। तो अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन मैंने बना दिया है बच्चों, आप खान पान में आए बदलावों को किस रूप में लेते हैं? जो खान पान में बदलाव है उसे किस रूप में लेते हैं, इसको आप अपने सोचिए, समझिए और अपने विचार मुझे लिख के भेजिए कमेंट बॉक्स में।